Fifth ISSO Social Study olympiad की workbook के रिगार्डिंग आज हम लोग करेंगे। ये है स्टूडेंट्स आपका chapter eight, chapter eight inventions and discoveries के achiever सेक्शंस के क्वेश्चन आंसर्स। इससे पहले हम लोगों ने ट्वेंटी क्वेश्चंस कर लिए हैं, ट्वेंटी वन क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। इसमें से आपको बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। इस, इस क्वेश्चन को करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है बच्चों। अगर बात करें रॉबर्ट कोच की, तो रॉबर्ट कोच, कोच ने एक्सपोजर किया था कि किस तरीके से हमें स्टीमिंग के ज़रिए जर्म्स को मार सकते हैं हम लोग। जैसे अपन किसी भी चीज़ को बॉयल करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है जर्म्स जो है ना वो मर जाते हैं। तो ये किसने बताया था? रॉबर्ट कोच ने। उसके बाद लेज़र की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, light amplification by stimulated emission of radiation. याद रखना है बच्चों, light amplification by stimulated emission of radiation, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 21 स्टार्ट करते हैं। क्या कह रहा है कि Robert Koch found that exposure to steam killed germs. बिल्कुल ये करेक्ट है बच्चों, करेक्ट है ये। Full form of laser light amplification by stimulated emission of radiation, ये भी करेक्ट है। लुइस पाश्चर जो थे वो इंग्लिश केमिस्ट थे। नहीं बच्चों, ये इंग्लिश नहीं, ये आपको याद रखना है, ये फ्रेंच केमिस्ट थे। केमिस्ट कौन होता है? हम्म, सोचिएगा केमिस्ट किसको कहते हैं, पता होगा I think आप लोगों को ये। नाउ ये तो आपकी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Question, sorry option number four की बात करें, today the Hindu Arabic number system is commonly used in the world, बिल्कुल सही बात है ये। तो इसमें से इनकरेक्ट स्टेटमेंट बतानी थी जो कि मेरे पास केवल और केवल ऑप्शन सी आ रही है, यानी कि only three. Which of the following, now question number twenty two, which of the following can't be found in the given crosswords after solving it. पहले तो बच्चों आपको सॉल्व करना है आ, इस सारे, ये जो भी आपके पास चारों ऑप्शंस दे रखी हैं, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्रॉसवर्ड में कौन-कौन से आंसर्स दिए हुए हैं। और सॉरी इसमें तो बताना है कि कौन सा नहीं है, तो नहीं वाला ढूंढना पड़ेगा। फर्स्ट ए ऑप्शन की बात करें, it helps a doctor to listen to heart beats. Heart beat को सुनने के लिए बच्चों काम आता है आपका स्टेथोस्कोप। तो ये लिखा ही हुआ है स्टेथोस्कोप, ये बन ही रहा है यहाँ पर, तो लिख ही देते हैं स्टेथोस्कोप, बिल्कुल ये है इसमें। Now first antibiotic discovered by Alexander Fleming. Alexander ने सबसे पहली एंटीबायोटिक डिस्कवर की थी और उसका नाम क्या था बच्चों, आपको पता होना चाहिए, पेनिसिलिन, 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 ठीक है जी। Now it is a technique of sterilising surgical. देखो सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट में क्या मतलब सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट को हम लोग स्टेरिलाइज कैसे करते हैं, उनको पानी के अंदर अच्छे से बॉयल करके, है ना? कि अगर मान लीजिए कि किसी का ऑपरेशन हुआ है, डॉक्टर ने कुछ इंस्ट्रूमेंट्स का, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ किया है, अब उन इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर पेशेंट का ब्लड लगता है, बहुत सारे जर्म्स लगते हैं, है ना? तो वो ब्लड किसी और के अंदर नहीं जाए या वो वाले जर्म्स किसी नेक्स्ट किसी और पर्सन में पास नहीं हो, तो उसके लिए क्या किया जाता है, इंस्ट्रूमेंट्स को स्टेरिलाइज किया जाता है, बॉयल किया जाता है, अच्छे से उसके जो जर्म्स हैं वो मार दिए जाते हैं। तो ये स्टीमिंग है, by steaming, by steaming, steaming देखते हैं कि इसमें है या नहीं। I think इसमें स्टीमिंग नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। An element used in clinical thermometer. Clinical thermometer में कौन सा एलिमेंट यूज़ किया जाता है? मर्क्यूरी यूज़ करते हैं, आप लोगों को ये तो पता ही होगा। तो इसमें बच्चों ऑप्शन सी नहीं है, सी हमारे में नहीं है, तो option C will be the correct answer. Question number twenty three की बात करते हैं, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है ये। डैनियल फ़ारनहाइट के बारे में दिया गया है। स्टूडेंट्स, जो डैनियल फ़ारनहाइट थे वो जर्मन के रहने वाले थे, जर्मन फिजिस्ट थे, ठीक है, जिन्होंने इन्वेंट किया था मरकरी थर्मोमीटर का। मरकरी थर्मोमीटर का इन्वेंट किसने किया था? डैनियल फ़ारनहाइट ने किया था। और कौन से सन में किया था? One seven one four, seventeen fourteen में किया था। A clinical thermometer is usually marked with the degrees from, तो ये आप लोगों ने अपने घर में भी देखा होगा कि ये 94 डिग्री फ़ारेनहाइट से लेकर के 108 डिग्री, 108 डिग्री, 108 डिग्री फ़ारेनहाइट तक होता है। और अगर अपन नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर की बात करें तो वो कितना होता है? 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो option C will be the correct answer. Question number 24 की तरफ बढ़ते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 24? क्वेश्चन नंबर 24 में कहा गया है कि जो जेम्स सिम्पसन हैं ये पहले थे जिन्होंने यूज़ किया था क्लोरोफॉर्म का इन ऑब्स्टेट्रिक्स, ठीक है, तो बिल्कुल ये थे। देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम लोग जोसेफ लिस्टर के बारे में जानना चाहें, Joseph Lister, one minute, sorry, ये तो सही है, ये तो बिल्कुल ठीक है ना, तो जेम्स सिम्पसन का तो बिल्कुल सही है, ये पहले थे जिन्होंने यूज़ किया था क्लोरोफॉर्म का इन ऑब्स्टेट्रिक्स, बिल्कुल सही है। नाउ इसके सेकंड पार्ट की बात करते हैं कि अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग ने इंट्रोड्यूस किया था कार्बोलिक एसिड को टू स्टेरिलाइज सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट। नहीं, अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग नहीं थे, तो फिर कौन था? अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग नहीं थे, ये थे बच्चों जोसेफ लिस्टर, जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया था कार्बोलिक एसिड को टू स्टेरिलाइज सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट। तो ये कौन थे? जोसेफ लिस्टर, ठीक है जी, जोसेफ लिस्टर। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये भी एक उठ सकता है, बिल्कुल यहाँ पर एक क्वेश्चन उठता है कि अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग फिर कौन थे? अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग कौन थे? तो अलेक्जेंड्रा फ्लेमिंग ने बच्चों सबसे पहले डिस्कवर किया था एंटीबायोटिक के बारे में, ठीक है जी। Now option number third, Edward Jenner created the first vaccine for rabies and anthrax. नहीं, एडवर्ड जे-, जेनर ने रेबीज़ के लिए पहली वैक्सीनेशन नहीं बनाई थी। रेबीज़ आपको पता है एक रोग है जो कि चूहों के काटने से होता है, ठीक है जी। तो किसने किया था? लुई, अ, ये किया था आपके लुइस पास्चर ने, लुइस पास्चर ने ये क्रिएट की थी vaccination for rabies and anthrax. तो अब यहाँ ये तो इसका आंसर तो आ गया बच्चों, लुइस पास्चर, लुइस पास्चर। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि एडवर्ड जेनर कौन थे फिर? तो एडवर्ड जेनर बच्चों इन्होंने इन्वेंट किया था स्मॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन का, ठीक है जी। तो ये भी आपको पता होना चाहिए, एक्स्ट्रा जानकारी भी आपको पता होना चाहिए। ये फॉल्स है, ये फॉल्स है, पहली ट्रू थी। एमआरआई एक ऐसी मशीन है जिसमें पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड, अ, अ, जो यूज़ करती है to obtain the images in the internal part of the body, ये सबको ही पता है, ये ट्रू है। तो टी एफ एफ टी इसका ऑप्शन नंबर ए आंसर आएगा। Now question number twenty five, question number twenty five की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। क्या कह रहा है, पहले तो ऑप्शन देखते हैं फिर इसमें अपन इसको मिलान कर लेते हैं। In which country was the art of printing press develop. तो बच्चों आपको पता होना चाहिए कि प्रिंट, जो art of printing press develop हुई थी चाइना में, चाइना में। तो चाइना कहाँ है? ये C H I N A six और इलेवन से मिलकर के बना है China. Which plant did Egyptian use to make paper? तो ये होता है पाइप, पाइप, पेपिरस, नाम से पता चल रहा है पेपिरस। तो ये बन रहा है आपका पे, तीसरा, अ, पे, पे, अ, पी नाइन रस फोर्टीन। तो ये बन रहा है आपके P A P Y R U S. अच्छा, इसको मैं कलर और कर देती हूँ ताकि आपको थोड़ा सा पता चले, ठीक है जी। ये मैचिंग कलर कर देती हैं, है ना। चलिए next, where was concept of zero. Zero का कंसेप्ट तो आपको पता ही है, इंडिया। तो इंडिया कैसे बन रहा है? टू से बन रहा है और एट से बन रहा है, ठीक है जी। तो ये आ रहा है मेरा option number C will be the correct answer. Thank you so much.